तो भाई लोग फाइनली she Hulk का सेकंड एपिसोड आ चुका है और आज की इस वीडियो में मैं she Hulk के सेकंड एपिसोड की स्टोरी को एक्सप्लेन करूंगा। तो बिना टाइम गवाए बढ़ते हैं इस एपिसोड की स्टोरी की तरफ। तो Episode 2 की शुरुआत होती है एक न्यूज़ रिपोर्ट से, जहां पर यह बताया जा रहा होता है कि किस तरह एक सुपर पावर इन्फ्लुएंसर टाइटेनिया ने कोर्ट रूम में लोगों पर हमला किया और she Hulk ने कैसे लोगों की जान बचाई। और इसी न्यूज़ रिपोर्ट में जैन वॉल्टर्स को अपना super hero name she Hulk भी मिल जाता है। और इसके बाद हम देखते हैं कि जैन वॉल्टर्स अपनी जीत को सेलिब्रेट करने के लिए अपनी फ्रेंड निक्की के साथ she Hulk बन के एक बार में जाती है, जहाँ पे सभी उसे she Hulk बोलकर चीयर कर रहे होते हैं और एक सुपर हीरो होने के नाते उसे वहाँ पर फ्री ड्रिंक्स भी ऑफर किए जाते हैं। हालांकि जैन को अपना सुपर हीरो नाम बिल्कुल भी पसंद नहीं था। जैन निक्की के साथ एंजॉय कर रही होती है कि तभी वहाँ पर उसका बॉस भी आ जाता है और वो जैन को नौकरी से निकाल देता है, ये कहते हुए कि वो अब वो ऑफिस के लिए बोझ बन चुकी है, क्योंकि अब वो एक सुपर हीरो है। और हम देखते हैं कि जैन इस बात से बहुत ज़्यादा परेशान होती है। इसके बाद हम देखते हैं कि जैन कई फॉर्म में ट्राई करती है जॉब के लिए, पर सुपर हीरो होने के कारण उसे कहीं भी जॉब नहीं मिलती है। फिर जैन को फैमिली डिनर के लिए एक मैसेज आता है जहां पर वो जाना नहीं चाहती थी, क्योंकि अभी-अभी उसकी जॉब चली गई थी और अब उसे कहीं भी जॉब नहीं मिल रही थी। पर फिर भी जैन फैमिली डिनर के लिए जाती है, जहां पर उसके सारे फैमिली मेंबर्स, यहां तक कि उसका कज़न जेड भी उसके बारे में ही बात कर रहा होता है उसकी जॉब को लेके, जो जैन बिल्कुल भी इंजॉय नहीं करती है। जैन के डैड ये नोटिस करते हैं और बात करने के बहाने वहाँ से उसे दूर ले आते हैं और उससे पूछते हैं क्या वो ठीक है। इस पे जैन अपने डैड से फीलिंग शेयर करते हुए बताती है कि वो सुपर हीरो बन के बिल्कुल भी खुश नहीं है और उसे कोर्ट रूम में हल्क बनकर सबको बचाना नहीं चाहिए था। अगर वो उस दिन किसी को भी नहीं बचाती तो आज उसकी जॉब सेफ होती। इस पर उसके डैड उसे समझाते हुए बताते हैं कि तुम इस फैमिली में पहली हल्क नहीं हो और वैसे भी तुमने कोई शहर बर्बाद नहीं किया, तो इसलिए अब ज़्यादा फिक्र नहीं करनी चाहिए। डिनर के बाद जैन ड्रिंक के लिए आती है, जहां पर G L K N H firm के मिस्टर होल्डन हॉलीवे आते हैं, जिसके खिलाफ जैन केस लड़ रही थी। हॉलीवे जैन को एक जॉब ऑफर करते हैं, जिससे जैन को लगता है कि वो उसके साथ मजाक कर रहे हैं। हॉलीवे जैन से कहते हैं कि तुम हमारे फर्म के अगेंस्ट केस लड़ रही थी, जो करना आसान बात नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें अपने फर्म के अंदर एक नए डिवीजन में अपॉइंट करना चाहता हूँ। जैन इस जॉब के लिए मान जाती है और अगले दिन ही वो ऑफिस आ जाती है, जहां पर हॉलीवे उसे बताते हैं कि वो सुपर ह्यूमन लॉ डिवीजन की हेड है और वो चाहते हैं कि ऑफिस और कोर्ट रूम में वो दोनों ही जगह अपने she Hulk वाले फॉर्म में रहे। इसका मतलब ये था कि हॉलीवे ने जैन को जॉब इसलिए दी थी क्योंकि वो एक सुपर हीरो थी। और जल्द ही जैन को ये बात रियलाइज़ हो जाती है। वो अपने ऑफिस में आते ही निक्की से ये बात शेयर करना चाहती है, पर निक्की उसे अच्छी चीज़ों पर फोकस करने को कहती है, जैसे कि उनका ऑफिस कितना अच्छा था और यहाँ पे मिनी फ्रिज भी था और यहाँ पे उसकी सैलरी भी बहुत ज़्यादा थी। She Hulk पग से मिलती है जो कि सुपर ह्यूमन डिवीजन से ही था और वो उसे एक welcome basket देता है। इसके बाद she Hulk हॉलीवे से अपने पहले केस के बारे में बात करती है, जहाँ पर उसे मिस्टर हॉलीवे बताते हैं कि उसे एम एल ब्लॉन्स्की यानी कि एबोमिनेशन का केस लड़ना है।
ये सुनते ही she Hulk हॉलीवे से कहती है कि मैं ये केस नहीं लड़ सकती क्योंकि ब्लोस्की ने मेरे कज़न ब्रूस को मारने की कोशिश की थी। इस पर हॉलीवे जैन से कहते हैं कि अगर तुम्हें ये जॉब चाहिए तो तुम्हें ये केस लड़ना ही पड़ेगा। हॉलीवे जैन से कहते हैं कि तुम्हें कोई भी फैसला लेने से पहले एक बार ब्लोंस्की से मिल लेना चाहिए। अब क्योंकि जैन के लिए ये जॉब काफ़ी इंपॉर्टेंट था, इसलिए ब्लोंस्की से मिलने के लिए डी के प्रेजेंस में आती है, जहाँ पर ब्लोंस्की को काफ़ी टाइट सिक्योरिटी में रखा गया था। जैन ब्लॉन्स्की से मिलती है, जहां पर ब्लॉन्स्की उससे कहता है कि अब वो एबोनेशन नहीं रहा, मतलब उसका अपने ट्रांसफॉर्मेशन पे पूरा कंट्रोल है। और रही बात ब्रूस की, तो उसने उसे मारने की कोशिश इसलिए की थी क्योंकि गवर्नमेंट ने उसे ऑर्डर दिया था ऐसा करने के लिए। इस पे जैन ब्लॉन्स्की से कहती है कि हार्लिन को तबाह करने के लिए गवर्नमेंट ने तुम्हें ऑर्डर तो नहीं दिया था ना, तो फिर उसका क्या? इस पे ब्लॉन्स्की जैन को बताता है कि वो सब इसलिए हुआ था क्योंकि गवर्नमेंट ने उसको सुपर सोल्जर सीरम दिया था। उसे लगा था कि वो कैप्टन अमेरिका की तरह बन जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ और उसे अपने एक्शंस पे भी बहुत ज़्यादा अफसोस है। ब्लॉन्स्की की बात सुनने के बाद जैन घर आकर ब्रूस को कॉल करती है और उसे बताती है कि उसे जॉब मिल गई है और वो एम एल ब्लॉन्स्की का केस ले रही है। और वो ब्रूस को बताती है कि एम एल ब्लॉन्स्की बदल गया है और वो ब्रूस से पूछती है कि उसे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी ना अगर ये केस वो लेती है तो, जिसमें ब्रूस जैन को बताता है कि उसमें उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और कुछ दिन पहले ही ब्लॉन्स्की ने उसे सॉरी लेटर भी भेजा था, तो उसे ये केस लेना ही चाहिए क्योंकि हर किसी को दूसरा मौका मिलना ही चाहिए। इसके बाद जैन ब्रूस से पूछती है कि तुम एल ए कब आ रहे हो। इस पर ब्रूस कहता है कि अभी मैं नहीं आ सकता क्योंकि मुझे अभी कुछ काम है। और तभी हम देखते हैं कि ब्रूस एक्चुअली में उसी सकारियन स्पेसक्राफ्ट में स्पेस में कहीं है। ये वही स्पेसक्राफ्ट है जो एपिसोड 1 में ब्रूस के लिए एक मैसेज लेकर आया था और इसे देखकर तो यही लगता है कि ये लोग world war Hulk movie plan कर रहे हैं और शायद हम इस शो में ब्रूस को आगे नहीं देख पाएंगे। Coming back to the story, Jane Holloway को कॉल करके बताती है कि वो इस केस के लिए रेडी है और इस केस को जीतने के लिए उसने अपनी स्ट्रेटजी भी बना ली है। और तभी हॉलीवे जैन को टीवी में न्यूज़ देखने के लिए कहते हैं और जब जैन न्यूज़ को देखती है तो वहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि वही शैंगची वाला सीन जहाँ पर एबोमिनेशन और वोंग लड़ाई कर रहे होते हैं और यहीं पर ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। तो मे बी हम आगे के एपिसोड्स में जैन को एम एल ब्लोंस्की का केस लड़ते हुए देखेंगे और शायद हो सकता है वोंग भी हमें अगले एपिसोड में देखने को मिले। इस एपिसोड में एक मिड क्रेडिट सीन भी था जिसमें हम देखते हैं कि जैन अपनी फैमिली के घर के कामों में कुछ हेल्प करती है, जैसे कि गाड़ी को लिफ्ट करना, टीवी को सेट करना, पानी की बोतलों को घर में रखना। तो ये थी she Hulk की एपिसोड नंबर 2 की पूरी स्टोरी। आपको ये एपिसोड कैसा लगा मुझे comment बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और अगर चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलना।